तो सभी साध संगत को जय गुरुदेव, धन गुरुदेव। दोस्तों, आज फिर हम एक सतगुरु रविदास महाराज जी का एक नया शब्द आप सबके लिए लेके आए आए हैं। तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाओ दोस्तों, ताकि हम सतगुरु रविदास महाराज जी का शब्द के साथ, उनकी वाणी के साथ अपनी प्रीत जोड़ सके। हर रोज़ की तरह हम आठ बजे के आसपास लाइव आते हैं, ताकि हम सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार कर सकें। दोस्तों, आज तक इतिहास गवाह है आज तक कि सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी को, उनकी विचारधारा को हमेशा दबाया गया। तो दोस्तों, आज हमारे पास फ्रीडम है, हमारे पास इंटरनेट है, हमारे पास सोशल मीडिया है, जिसके थ्रू हम एक दूसरे से जुड़ के सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी का घर घर तक प्रचार कर सकते हैं। आज मैं सतगुरु रविदास महाराज की एक ऐसी वाणी आप लोगों के सामने सुनाने जा रहा हूं, जिसकी हम व्याख्या करेंगे, जिसको सुनकर आपको उस टाइम की, उस जब जिस टाइम पर हमारी कौम पर बहुत ज़्यादा अत्याचार हुआ करता था, उससे रूबरू हो जाओगे आप। <coughs> माफ़ करना थोड़ा, उससे रूबरू कराएंगे। सतगुरु रविदास महाराज ने अपनी वाणी में क्या-क्या लिखा है दोस्तों। तो अगर आप हमारी इस लाइव से जुड़ गए हो तो सबसे पहले, सबसे आपका पहला काम है कि वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों इसको शेयर करना है डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में, अपनी प्रोफाइल पर, अपने पेज पर, अगर आप कोई पेज चला रहे हो, ताकि सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी का घर घर तक प्रचार हो सके। दोस्तों, मैं छाती ठोक के या फिर मैं एकदम आपसे नज़रों से नज़रें मिलाकर बोल सकता हूँ कि हम उस महापुरुष, उस संत महापुरुष के बच्चे हैं जिन्होंने उस टाइम पर इस मानवता को इतना पावन उपदेश दिया। तो मैं सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी स्टार्ट करने जा रहा हूं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सतगुरु रविदास महाराज जी उस समय की प्रचालित मानव विरोधी दशा का वर्णन करते हुए मानवता को उपदेश देते हैं, जिस टाइम पर दोस्तों पशुओं में और हम में कोई अंतर नहीं था। लोग पशुओं को तो छू लेते थे, लेकिन हमको छूने से भी डरते थे, हमारी परछाई तक से डरते थे। उस टाइम की व्यथा सतगुरु रविदास महाराज ने अपनी वाणी में लिखी हुई है। आज भी हमारे कौम के बहुत से नौजवान लोग गलत दिशा में जा जा चुके हैं। उनको भी मैं समझाना चाह रहा हूँ कि अपने महापुरुषों को याद करो, उन महापुरुषों को याद करो जिन्होंने उस टाइम पर, उस टाइम पर इस पखंडवाद का विरोध किया, जब इस पखंडवाद का बहुत ज़्यादा बोलबाला था। दोस्तों, उस टाइम पर पशुओं को छूना पाप नहीं था, लेकिन अगर कोई हमारे समाज के लोगों को छू लेता तो वो अछूत हो जाता था। उस टाइम की मैं व्यथा आपके सामने सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी के द्वारा प्रस्तुत करने जा रहा हूं दोस्तों। तो जितना हो सके वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, अपनी विचारधारा हमारे साथ शेयर करना दोस्तों। सतगुरु रविदास महाराज के हम बच्चे हैं, उनकी शरणों में हमारा जय गुरुदेव, तान गुरुदेव। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि सतगुरु रविदास महाराज जी उस समय की प्रचलित मानव विरोधी दशा का वर्णन करते हुए मानवता को उपदेश देते हैं कि प्रभु का नाम सिमरन करने वाला चाहे संसारिक तौर पर नीचा या ऊंचा गिना जाता है, पर प्रभु की शरण प्राप्त करने से उसके सभी कार्य पूर्ण हो जाते हैं। सतगुरु रविदास महाराज क्या लिखते हैं, जरा सुनना दोस्तों। एक एक शब्द करोड़ करोड़ का शब्द है जो सतगुरु रविदास महाराज ने उस टाइम पर हमारी व्यथित लिखी हुई है। तो सतगुरु रविदास महाराज क्या लिखते हैं कि दारद देख सबको हंसे ऐसी दशा हमारी, अष्ट दशा सिद्ध कर तले सब कृपा तुम्हारी। सतगुरु रविदास महाराज इस जीव को समझाते हुए फरमाते थे, उस टाइम पर भी इस मानवता को समझाते हुए फरमाया सतगुरु रविदास महाराज ने कि हे प्रभु जी, जिस समाज में मैं पैदा हुआ हूं, है ना, कि जन्म के कारण कोई नीच नहीं होता, नीच को कर डार है ओछे जन्म की कीच, है ना। सतगुरु रविदास महाराज का एक बहुत ही अच्छा एक वाक्य है, मेरे दिमाग से निकल रहा है वो, कि नर को नीच कर डार है ओछे कर्म की। अगर आप ओछे कर्म करोगे, चाहे दोस्तों आप किसी भी कुल में पैदा हो, फिर आप नीच ही हो। अगर आप एक नीच कर्म, नीच कुल में पैदा होकर और अच्छे कर्म करते हो, भगवान का ज-, जाप करते हो, या फिर लोगों के साथ अच्छे से मिलकर रहते हो, तो आप नीच नहीं हो। नीच वो है जो ऊंची जात को अपने आप को बताता है और ओछे कर्म करता है। सतगुरु रविदास महाराज फरमाते हैं कि जिस समाज में पैदा हुआ हूँ उनको मानवीय अधिकारों से वंचित रखा गया है। दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज एक दुखी मन से लिखते हैं ये बा-, बाणी हम लोगों को समझाने के लिए, ताकि हम लोग ये समझ सकें कि उस टाइम पर हमारे साथ कितना ज़्यादा अन्याय हुआ। हमारे महापुरुषों, हमारे, अ, हमारे पूजनीय माता पिता या फिर हमारे दादा परदादाओं के साथ कितना गंदा व्यवहार किया इन ऊंची जाति वालों ने। तो सतगुरु रविदास महाराज दुखी मन, मन से दुख होकर ये व्यथित करते हैं कि दारद देख सबको दसे, सबको दारत देख सबको हंसे, मतलब हमारी दयनीय दशा को देख के ना सब लोग हमारा मजाक उड़ाते थे। दोस्तों मैंने बहुत सी मूवी देखी हैं, हमारी पीठ के पीछे झाड़ू बांध दिया जाता था, हमारे मुंह के आगे एक मिट्टी का बर्तन टांग दिया जाता था, हमको थूकने तक का अधिकार नहीं था ज़मीन पर। हम हमें हमारे अगर पाँव <clears throat> के निशान कहीं पर पड़ गए तो दोस्तों हमारी पी पीठ के पीछे जहाँ पूंछ होती है ना, वहाँ पर झाड़ू बांध दिया जाता था। तो दब चलते थे ताकि हमारे जो निशान पड़ गए हमारे पाँव के वो मिट जाएं। अपनी वाणी में सतगुरु रविदास महाराज ये लिख रहे हैं, उस दयनीय दशा का हाल अपनी वाणी के द्वारा समझा रहे हैं हमको कि दो कि, कि हमारी ऐसी गरीबी और दयनीय दशा को देखकर सभी हंसते हैं, पर प्रभु जी आपका नाम जप जपने के कारण, है ना, सतगुरु रविदास महाराज बोलते हैं कि सतगुरु रविदास सतगुरु रविदास महाराज जी सर फरमाते हैं कि हे मेरे प्रभु जी, आपकी प्रीत के साथ जुड़कर, है ना, आपका नाम जपने के कारण अब अठारह सिद्धियां मेरे हाथ की हथेली पर आ गई हैं, है ना दोस्तों। दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज के हाथों में अठारह सिद्धियां थी, है ना। उस सिद्धियों के बारे में भी कभी हम बात करेंगे, क्योंकि जो उनकी लो थी ना वो डायरेक्ट उस परम पिता परमेश्वर के साथ जुड़ी हुई थी दोस्तों, है ना। ऐसे नहीं जो राजा महाराजा, है ना, सतगुरु रविदास महाराज के शिष्य थे, बावन राजा रानियां सतगुरु रविदास महाराज जी के शिष्य थे। सतगुरु रविदास महाराज जी से पूछ कर वो कार्य किया करते थे, है ना, ऐसे नहीं था। यह सब सतगुरु रविदास महाराज जी अपने सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं कि यह सब परमपिता परमेश्वर आपके नाम जपने के कारण हुआ है। आगे सतगुरु रविदास महाराज क्या लिखते हैं, तू जानत मैं कुछ नहीं पव खंडन राम, सगल जिया सरनागत प्रभ पूरन काम रहाओ। सतगुरु रविदास महाराज जी अब क्या फरमाते हैं कि जन्म मरण के चक्कर से मुक्त करने वाले प्रभु जी, आप कण कण के ज्ञाता हो, पर मैं कुछ नहीं जानता। जो जीव आपकी शरण लेते हैं उन सब की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज अपनी अगली पंक्ति में क्या लिखते हैं, जो तेरी शरणागत तिन नाही भार भारू, ऊंच नीच तुम ते तरे अलज संसार संसारू। कि हे प्रभु जी, जो जीव आपकी शरण ग्रहण कर लेता है उसे कोई भी दुख और कर्मों का भार नहीं रहता। आपकी शरण प्राप्त करने से सभी जीव ऊंचे नीचे अमीर गरीब अगम्य भाव सागर से पार हो जाते हैं। दोस्तों जो ये ऊंच नीच का जो चक्कर बना रखा है, ये सिर्फ हमारे आसपास है दोस्तों, है ना। हमने अपने आसपास में ये चीज़ देखी है, लेकिन इससे बाहर ये चीज़ नहीं है। आगे सतगुरु रविदास महाराज क्या लिखते हैं, कह रविदास अकथ कथा बहु काई करीजे, जैसा तू तैसा तू क्या उपमा दीजे। सतगुरु रविदास जी उच्चारण करते हैं कि हे प्रभु जी, आपकी कथा अकथनीय है, इसलिए बहुत कथाएं किस लिए करनी। यह संसारिक जीव आपको कौन सी उपमा दे सकता है। जो आप हैं केवल आप हैं, आपके सामने आपके समान कोई दूसरा नहीं है। सतगुरु कबीर साहिब जी वर्णन करते हैं, सहज की अकथ कथा है निरानी, प्रभ की सहज अवस्था की कथा अकथनीय और निराली है। सतगुरु अर्जुन देव जी वर्णन करते हैं, तेरी अकथ कथा कथन न जाई, प्रभु जी आपकी कथा अकथनीय है जो कथन नहीं की जा सकती। दोस्तों, ये सतगुरु रविदास महाराज की बहुत ही प्यारा शब्द जो हमने आप सबके सामने प्रस्तुत किया। सतगुरु रविदास महाराज की दोस्तों वाणी के साथ जुड़े जुड़े, बहुत ही मन शांत होता है। मन की सारे, अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन चलता है, आप कहीं भी किसी भी चीज़ में उलझन महसूस होती है, तो एक बार सतगुरु रविदास महाराज की वाणी जरूर पढ़ना दोस्तों। सतगुरु रविदास महाराज की अमृत वाणी, सतगुरु रविदास महाराज की स्टीक है। निशान साहिब हमारा रविदासिया धर्म है, हरि का निशान हम लोग यूज़ करते हैं। और दोस्तों इसलिए हम हरि का निशान यूज़ करते हैं क्योंकि सतगुरु रविदास महाराज ने अपनी वाणी के अंदर बहुत जगह पर हरि शब्द का यूज़ किया हुआ है, इसलिए हम लोग हरि शब्द को अपना हर का निशान इसलिए मानते हैं। सतगुरु रविदास महाराज की ऐसी ऐसी वाणी है दोस्तों जो आपको और आपके दिमाग को बहुत ज़्यादा खोल देगी। तो <clears throat> और दूसरा दोस्तों, चंद्रयान के बारे में आप सबको एक न्यूज़ आई कि हमारे देश ने अपना तीसरा मतलब थर्ड टाइम चांद पर जो वो सैटेलाइट भेजी थी वो सफलतापूर्वक पहुंच गई है, जिसकी आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि ये हम पहले हैं इस पूरे वर्ल्ड में जिन जिनकी पहली सैटेलाइट उस जग उस स्थान पर पहुंची है जहां पर आज तक कोई नहीं पहुंच पाया चंद्रमा पे। और दोस्तों अगर आप वाणी के साथ जुड़ते हो, अगर हमसे कोई वाणी पढ़ने में कोई भूल हो गई हो, कोई शब्द हमने गलत गलत या फिर उल्टा सीधा पढ़ दिया हो, तो उसके लिए सतगुरु रविदास महाराज जी से हाथ जोड़कर हम माफ़ी मांगते हैं, क्योंकि वाणी पढ़ने में थोड़ी बहुत ही भूल चूक हो जाती है, उसके लिए हमें माफ़ करना।
और दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी को घर घर तक पहुंचाओ। मेरा दोस्तों ये मुहिम है, आपके कोई पैसे नहीं लगते वीडियो को शेयर करने में या फिर उस पर कमेंट करने में या फिर लाइक करने में। उसको दबा के लाइक किया करो, दबा के शेयर किया करो दोस्तों। हम लोग नहीं प्रचार करेंगे अपना तो कौन प्रचार करेगा? कोई यहाँ पर तीसरा इंसान थोड़ी ना आएगा यहाँ पर वो प्रचार करेगा हम हमारे हमारे महापुरुषों का। कोई नहीं प्रचार करने वाला हमारे महापुरुषों का, हमें खुद से प्रचार करना पड़ेगा हमारे महापुरुषों को। हमें सतगुरु रविदास महाराज जी का परचम हर जगह पर फैलाना पड़ेगा दोस्तों। उनकी वाणी ही इतनी अटीट अटूट है। उनकी वाणी में लिखते हैं कि ऐसा चाहूँ राज में जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़े सब सम बसे रविदास रहे प्रसन्न। सतगुरु रविदास महाराज बोल रहे हैं कि मैं एक ऐसे जगह की जहाँ पर सबको अन्न मिले, कोई भी भूखा ना सोए। सतगुरु रविदास महाराज देखो कितनी चिंता करते थे हम लोगों की, है ना। और आप लोग कर रहे हो उतना काम नहीं कर रहे हो, बस देखते हो वीडियो को और छोड़ के चले जाते हो। लाइक भी किया करो, शेयर भी किया करो, ताकि शर्माओ मत अपने आप को। मैंने बहुत से हमारे समाज के लोग देखे हैं, थोड़ी सी तरक्की क्या मिल गई तो अपने नाम के पीछे से चमार लगाना ही भूल जाते हैं। अपने आप को चमार नहीं कहते, अपने आप को किसी और कैटेगरी में डाल देते हैं। ऐसे ऐसे लोग भी हैं हमारे, तो शर्माओ मत भाई, ये शर्माने वाला टाइम नहीं है। और कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता। सतगुरु रविदास महाराज अपनी छाती ठोक कर, मतलब जंजू दिखाकर बोला था कि भाई कोई भी छोटा और बड़ा नहीं है, है ना। अगर कोई छोटा है तो अपने कर्मों के कारण से है, अगर कोई नीच कर्म करेगा तो वो छोटा है, अगर कोई नीच कर्म नहीं कर रहा तो वो सबसे बड़ा है भाई। तो कभी भी अपने आप को डिमोटिवेट नहीं करना है, अंडर कॉन्फिडेंस नहीं आना है, हमेशा मोटिवेट रहना है। कभी नहीं अपनी जात नहीं छुपानी दोस्तों, कभी भी नहीं छुपानी है। मैंने बहुत से लोगों को देखा है अपनी कास्ट में से जो अपनी जात छुपा लेते हैं भाई, बताते हैं हम तो दूसरी कास्ट के हैं, ये है वो है। ये सब नहीं करना है, शर्माना बिल्कुल नहीं है। हम ऐसे महापुरुष की औलाद हैं जिन्होंने उस टाइम पर पखंडवाद का सामना किया, जिस टाइम पर लोगों को अपनी गलियों में से भी चलने नहीं दिया जाता था। समझ रहे हो आप? तो आपको तो गर्व से सीना महसूस होना चाहिए आपका। तो दोस्तों महाराष्ट्र के अंदर है ना, चमार रेजिमेंट हमारे नाम से बनी हुई है, तो आप लोग क्यों शर्माते हो इस चीज़ से? चमार रेजिमेंट जिसको बाद में वो कर दिया गया, मतलब बहाल नहीं किया उसको, चमार रेजिमेंट भी थी, है ना। एक महारों ने एक लड़ाई भी लड़ी थी पेशवाओं के खिलाफ, पच्चीस हज़ार सैनिक थे उनके और वे पाँच सौ महार थे। पच्चीस हज़ार में और पाँच सौ में बहुत डिफरेंस होता है दोस्तों। तो कभी भी अपने आप को कभी छोटा नहीं समझना है, हमेशा अपने आप को सतगुरु रविदास महाराज के पुत्र हक लेना जानते हैं ना यार। ऐसे ऐसे मतलब इतने अच्छे अच्छे गाने आए हुए हैं हमारे तो आप लोग फिर भी अपने आप को अपनी जात छुपाते हो, ये सब मत करो। मेरे को तो बड़ा सही नहीं लगती ये चीज़ कि आप लोग अपनी जात छुपाते हो। कई बार मैंने देखा है कि हमारे ही अ, बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपनी जाति छुपा लेते हैं। ये विरदी साहब बोल रहे हैं मैं चमार हाँ, भाई हम भी चमार ही हैं, इसीलिए हम बोल रहे हैं कि भाई मेरा जो भी हमारे दोस्त कोई भी अपनी बरादरी का है या फिर कोई दूसरी बरादरी का है, कभी भी अपने आप को छोटा नहीं समझो। सतगुरु रविदास महाराज ने यही लिखा है, यही कहा है कि भाई कोई इंसान अपनी जात से छोटा नहीं होता, अपने जन्म के कारण कोई छोटा नहीं होता, अपने कर्म के कारण छोटा या बड़ा होता है। आप सही कर्म कर रहे हो, हम, हमें बहुत से लोगों के मैसेज आते हैं, बहुत अच्छा लगता है दोस्तों अगर आप हमें मैसेज करते हो, आप हमें कमेंट करते हो, लाइक करते हो, शेयर करते हो वीडियो को, काफ़ी अच्छा लगता है हम लोगों को। और उसी के लिए हम लोग भी आपके लिए हमेशा तत्पर रहते हैं ताकि सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी का प्रचार हो सके। दोस्तों मेरा कमेंट है हमेशा पढ़ पढ़ना, मैं लिखता हूँ जय गुरुदेव जी। दोस्तों हमारी इस मुहिम से जुड़ने के लिए आप सबका बहुत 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 आभार। ऐसे ही गुरु रविदास जी की वाणी को घर घर पहुँचाने में हमारी मदद करें। हम चाहते हैं कि जो मैं वाणी पढ़ता हूँ दोस्तों वो हम लोग सुने, है ना। उसको सुनने से भी हमारे बहुत सारे पाप ऐसे ही धुल जाएंगे दोस्तों, है ना। हमको सुननी पड़ेगी वो वो वाणी सतगुरु रविदास महाराज की, क्योंकि उसमें जीवन का सच्चा वो वो है, क्या बोलते हैं, रस है, उसके अंदर सच्चाई है, लाइफ की सच्चाई है। तो अगर मेरा कोई भाई, मेरा कोई दोस्त कुछ अपनी विचार यहाँ पर देना चाहे तो दे सकता है, हम उसका welcome करते हैं। कोई पोस्ट बना के डालना चाहे डाल सकता है, कोई विचार है ना, कुछ भी समस्या, कोई भी प्रॉब्लम्स हम हम हमसे शेयर कर सकता है। हमारी जितनी भी होगी हम आप लोगों की मदद करेंगे दोस्तों। हमारा हमने जो ये प्लेटफॉर्म बनाया है, ये प्लेटफॉर्म बनाया है पूरी कम्युनिटी को, हमारी पूरी कम्युनिटी को एक मंच पर लेके आने का, है ना। तो दोस्तों ये हमारा पर्स मतलब ये हमारा एक एक मुहिम है, एक हमारी मुहिम है कि हम सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी को घर घर तक पहुंचाएं। और हम मैं दोस्तों एक एक ट्रिप प्लान कर रहा हूँ, मतलब मैं एक टूर प्लान कर रहा हूँ, जिसके जिसके आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि वो सही रहेगा या आप बताना, मतलब फिर हम आपकी राय लेके या फिर आपके कमेंट से ही हम अपनी उसकी प्लानिंग करेंगे। दोस्तों मैं चाहता हूँ कि मैं बाइक से सतगुरु रविदास महाराज जी के जैसे काशी बनारस तो मैं पहले भी गया था, उसकी मैंने वीडियो अपने ये harkasimran वाले फेसबुक पेज पर और यूट्यूब पर भी डाल रखी है, तो आप वो जाके देख सकते हो। दूसरा दूसरा ये कि हम लोग एक, मैं मतलब अकेला एक एक बाइक ट्रैवल करना चाहता हूँ, जिसमें मैं सतगुरु रविदास जैसे खराड़गढ़, बल्लाजी, चित्तौड़गढ़, जहाँ पर सतगुरु रविदास महाराज जी के पावन पवित्र गुरुद्वारे या फिर मंदिर बने हुए हैं, वहाँ पर जाएं और उन वहाँ की वीडियो बनाएं, ताकि आप लोग भी समझ सकें, आप लोग भी जान सकें कि सतगुरु रविदास महाराज जी के कहाँ कहाँ पर और कहाँ कहाँ पर मंदिर बने हुए हैं। उनकी वीडियो वगैरह बना के हम डालें। तो दोस्तों कमेंट करना उस चीज़ के लिए। और अगर आपके वहाँ पर भी कोई अच्छा मंदिर, मतलब मंदिर बना हुआ है, तो वो वीडियो बनाकर आप हमें भेजिए, ताकि हम उसको अपने पेज पर पोस्ट करें, और आपके नाम के साथ, आपके गांव के नाम के साथ और आपके कॉन्टैक्ट नंबर के साथ हम उसको पोस्ट करेंगे अपने पेज पर, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले कि सतगुरु रविदास महाराज जी के कहाँ कहाँ पर कितने मंदिर बने हुए हैं। ये सब और वहाँ के इतिहास के बारे में भी आप हमें एक कहानी टाइप बनाकर भेज सकते हो ना, ताकि सतगुरु रविदास महाराज की वाणी का भी प्रचार हो और हर तरीके से प्रचार हो। तो ये मेरा प्लान है। अगर मेरा कोई भाई कुछ कमेंट करके बता सकता है इसमें तो वेल एंड गुड है। और दोस्तों अगर आपके पास स्टार हो, आप हमें स्टार भी भेज सकते हो, फ्री वाले भेजना, पैसों वाले मत भेजना। मतलब अगर आप भेजो, अगर आपको स्टार का ऑप्शन आ रहा है और वो फ्री वाले हों, मतलब पैसे नहीं लगाने भाई, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी हमारी कौम को बहुत पैसों की ज़रूरत है भाई। अभी हमें एजुकेशन सिस्टम सही करना है अपनी कौम के अंदर, क्योंकि जब तक हमारा समाज पढ़ेगा नहीं, आगे नहीं बढ़ेगा। तो एजुकेशन सिस्टम का करना है। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ा करो हमारे लाइव स्ट्रीम पर, हम डेली लाइव करते हो, आप बहुत कम मात्रा में जुड़ते हो हम लोगों के साथ। तो दोस्तों कमेंट करके बताओ नीचे कमेंट बॉक्स में कि अगर हम ऐसे करें और अगर हमारे साथ कोई साथी हमारे साथ जुड़ना चाहता है इस मुहिम के अंदर, जिसमें हम सतगुरु रविदास महाराज जी के मोस्टली जहाँ जहाँ पर उनके पवित्र स्थान बने हुए हैं उनको कवर करेंगे। काशी बनारस भी जाएंगे और चित्तौड़गढ़ में भी, एमपी महाराष्ट्र के अंदर भी, पुणे के अंदर भी, और भी बहुत सारे हैं, सब जगह पर हम जाएंगे। तो अगर कोई मेरा दोस्त हमारे साथ जुड़ना चाहे तो हमें मैसेज भी कर सकता है और हमें कमेंट भी कर सकता है इसी लाइव में। तो दोस्तों ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा जुड़, दोस्तों जुड़ा करो। पचास हज़ार लोग जुड़े हुए हैं, इक्यावन हज़ार के आसपास लोग जुड़े हुए हैं इस पेज के ऊपर। तो और भी संख्या में लाइव में मुझे लग रहा अभी ਉੱਥੇ ਅਜੂਬਾ ਹੀ ਬਣ ਰਿਹਾ ਇਤਿਹਾਸ। ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹਾਂ। विरदी साहब आप कहाँ से हो? आप पंजाब से लग रहे हो मुझे। हम पंजाब में भी आएंगे और हम अकेले आएंगे। कोई अगर हाँ साथी हमसे जुड़ना चाहे तो जुड़ सकता है। और दोस्तों अगर आपके पास फ्री वाले स्टार हैं तो वो भी हम आप हमें भेज सकते हो, उसमें आपके कोई पैसे नहीं लगेंगे। बट भेजना फ्री वाले स्टार, वैसे मत भेजना आप। Satish Kumar want to join on video call. भाई वीडियो कॉल में नहीं यार, वीडियो कॉल में नहीं हम कर सकते आपको, क्योंकि सतीश कुमार इस चीज़ के लिए हम आपसे सॉरी मांगते हैं भाई, क्योंकि हम वीडियो कॉल में देखता हूँ, चलो मैं करके अगर कुछ ऐड करते हैं। हेलो हेलो हेलो, क्या हो गया भाई? रुको रुको रुको। सतीश कुमार ऐड हो जाओ भाई, अब अब बोल नहीं रहे आप। सतीश कुमार को ऐड कर रहा हूँ मैं, वो ऐड नहीं हो पा रहा। हेलो हेलो सतीश कुमार जी, नहीं हो पा रहा भाई, सतीश कुमार ऐड नहीं हो पा रहा। दोस्तों आज की हम इस लाइव को यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर एक नई सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी के साथ आएंगे। तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना दोस्तों। जय गुरुदेव दोस्तों, धन गुरुदेव जी।